दोस्तों HTML के इस कोर्स सीरीज में आप सबका स्वागत है। लास्ट वीडियो में हमने देखा कि HTML के बेसिक्स क्या है, प्रैक्टिकल क्या है और जो उससे रिलेटेड टर्म्स है जैसे एडिटर, ब्राउजर, ये सब क्या होता है। आज के इस वीडियो में हम कवर करेंगे Paragraph Tags को। नॉर्मली आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं कि हमने कुछ यहाँ पे टैग्स लिखे हुए हैं जैसे P align left, P align center, right etcetera, काफी सारी चीजें हैं। तो आज के इस वीडियो में विद प्रैक्टिकल हम इन सभी का यूज करके देखेंगे और समझेंगे कि इनका क्या रोल प्ले है। तो बिना किसी देर के शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो नॉर्मली आ चुके हैं हम यहाँ पे नोटपैड प्लस प्लस में, और जो कोड हमने लास्ट वीडियो सेक्शन में लिखा था जैसे कि जो भी स्ट्रक्चर है, HTML, हेड, टाइटल, ये सभी चीजें ही यहाँ पे लिखी हुई है। अब यहाँ पे सबसे पहले ये जो Paragraph Tag है, ये सबसे जो बेसिक टैग होता है वो है पी। नॉर्मली यहाँ पे हमने लिखा पी और यहाँ पे आके हमने पी टैग को क्लोज कर दिया कुछ इस तरह से। अभी अगर मैं इसे सेव करूं और अगर मैं इसका आउटपुट देखूं तो वही आ रहा है जो कि पहले आ रहा था। नॉर्मली अगर मैं यहाँ पे पी टैग हटा भी दूं, जैसे ये पी टैग है, मैंने यहाँ पे हटा दिया, सिंपल देखो आप, ये पी टैग हटा दिया, अभी कंट्रोल एस किया तो भी यही आउटपुट आ रहा है, और यहाँ पे अगर हमने पी टैग डाला हुआ है तो भी यही आउटपुट आ रहा है। तो हम पी टैग यूज क्यों कर रहे हैं, मतलब Paragraph Tag यूज क्यों कर रहे हैं? देखो बेसिकली यहाँ पे कोई भी चीज आप लिखते हो तो उसके साथ एक टैग होना जरूरी है। ऐसा इसलिए है क्योंकि अभी मान लो कि इसका कलर है ब्लैक, यहाँ पे सिंपल कलर क्या है, ब्लैक है। अब अगर मुझे इसका कलर करना है रेड, तो वो मैं कैसे करूंगा? तो बेसिकली अगर हम कोई भी चीज लिख रहे हैं, जैसे वो पैराग्राफ है, टेक्स्ट है, कुछ भी है, तो उसे अगर हमें एडिट करना है, चाहे वो कलर हो या कोई भी चीज हो, तो उसके लिए पहले हमें उसे एक टैग के अंदर लेना पड़ेगा। तो जो सबसे बेसिक होता है पैराग्राफ के लिए वो एक पी टैग होता है। नॉर्मली आप देख पा रहे हो ये पी टैग है। अब अगर मान लो जो चीज मैंने यहाँ पे लिखी है, बेसिकली ये मैंने लिखा हुआ है यहाँ पे welcome to the course of HTML। मान लो ये जो चीज मैंने लिखी है मुझे चाहिए बीच में, अभी साइड में आ रही है, मुझे कहाँ चाहिए, बीच में चाहिए। तो बीच में ले जाने के लिए मैंने बोला किसी टैग के अंदर होना चाहिए तभी एडिट कर पाओगे, तो पी टैग के अंदर है। मैंने यहाँ पे लिखा अलाइन इक्वल और मैं यहाँ पे लिख देता हूँ सेंटर। अलाइन मतलब कि उसके अलाइनमेंट को हम फिक्स कर रहे हैं, लेफ्ट, सेंटर, राइट, ये सब क्या अलाइनमेंट है। तो हम इसे क्या कर रहे हैं, कहाँ पे अलाइन कर रहे हैं, सेंटर में, बीच में। कंट्रोल एस करेंगे यहाँ पे और यहाँ पे आएंगे और इसे रिलोड करेंगे। आप देखो कहाँ आ गया, बीच में आ गया। मैंने गलती से यहाँ पे एक्स्ट्रा डाल दिया, ये ये रहा, तो मुझे यहाँ पे इसे पी टैग के अंदर क्लोज करना है, ये मैंने किया और ये देखो ये बीच में यहाँ पे आ गया। तो इसीलिए जो टैग है वो इंपॉर्टेंट है, क्योंकि उस टैग से रिलेटेड काफी सारी चीजें, चाहे वो कलर है या फिर अलाइनमेंट है, बैकग्राउंड है, बहुत सारी चीजें होती है। तो वो सब चीजें अप्लाई करने के लिए जरूरी है कि हम उसे एक टैग के अंदर लें। तो सबसे बेसिक टैग क्या है, पी, पी फॉर पैराग्राफ। और यहाँ पे हमने किया अलाइन सेंटर, जिसकी मदद से हम उस पैराग्राफ को कहाँ ले सकते हैं, बीच में।
अब इसी पे यहाँ पे आके नोटपैड प्लस प्लस में अगर आप कंट्रोल डी करोगे तो उसका डुप्लीकेट बन जाएगा। तो ये दोबारा से ये भी सेंटर में ही आएगा, ज़ाहिर सी बात है। मुझे चाहिए लेफ़्ट में, ये वाला कहाँ चाहिए? लेफ़्ट में चाहिए। तो हम यहाँ पे सेंटर हटा के हम यहाँ क्या कर देंगे? लेफ़्ट कर देंगे। मैंने यहाँ पे लिखा L E F T left, और यहाँ पे आते हैं, ये हो गया लेफ़्ट, कुछ इस तरह से, जैसे कि आप देख पा रहे हो। इसके बाद दोबारा यहाँ पे आते हैं, कंट्रोल डी करते हैं, और मैंने यहाँ पे लिखा लेफ़्ट की जगह हम यहाँ पे लिख देते हैं राइट, और कंट्रोल एस किया, यहाँ पे आ गया राइट में, जैसा कि आप देख पा रहे हो। तो ये चीज क्लियर हो गई होगी आपको। अब यहाँ पे अगर मान लो आपके पास कोई बड़ा पैराग्राफ है, इसको मैं काट रहा हूँ यहाँ पे, ये हटाया, और क्योंकि ये पैराग्राफ सिर्फ आपका कुछ वर्ड्स का है, यहाँ पे हम सिंपल कुछ नहीं डालते, इसे हटा ही देते हैं। मान लो कि ये जो आपका पैराग्राफ है, मैं इसी को कॉपी कर लेता हूँ यहाँ पे, और कॉपी करने के बाद हम यहाँ आते हैं और इसे पेस्ट करते चले जाते हैं। ठीक है, मैंने इसे पेस्ट किया और पेस्ट करने के बाद मैं यहाँ पे F5 करता हूँ। तो आप यहाँ पे देखोगे जो भी चीज मैंने लिखी है वो यहाँ पे एक पैराग्राफ, बड़े पैराग्राफ के तौर पे यहाँ पे आ गई है। लेकिन एक चीज नोटिस करो कि इसका अलाइनमेंट लेफ्ट से तो बिल्कुल सही है, काफी सीधा है यहाँ पे आप देख पा रहे हो, लेकिन अगर हम राइट से बात करें तो ये थोड़ा पीछे आ गया, ये आ गया और ये पीछे, इस तरीके से आ रहा है ये। तो अगर मुझे इसे सीरीज में लेना है, तरीके से लेना है, तो उसके लिए आप क्या करोगे, यहाँ पे आओगे पी में और लिखोगे अलाइन इक्वल जस्टिफाई। यहाँ पे क्या डालेंगे, अलाइन इक्वल टू जस्टिफाई। जैसे आप ये डालोगे आप देखोगे कि जो अननेसेसरी गैप छूट रहा था यहाँ पे वो भी बिल्कुल सीरीज में आ गया है और आपका पैराग्राफ का जो अलाइनमेंट है वो जस्टिफाई हो जाता है कुछ इस तरह से। तो ये जो गैपिंग अगर हम बात करें, हम लिखते हैं और यहाँ पे गैपिंग छूटी हुई है, तो उस गैपिंग को मेंटेन करने के लिए हम पी अलाइन जस्टिफाई का यूज करते हैं। अब इसके अलावा एक और चीज है पैराग्राफ से रिलेटेड जो आपको पता होनी चाहिए। देखो एक चीज यहाँ पे नोटिस करना आप, जैसे मैं यहाँ पे एंटर कर देता हूँ, यहाँ एंटर किया, यहाँ पे एंटर किया और यहाँ आके मैं यहाँ पे एंटर कर देता हूँ। अब आप नोटिस करो कि मैंने जो चीज लिखी है ये किस तरह से लिखी हुई है। ये यहाँ तक मैंने लिखा है पहले लाइन में, उसके बाद यहाँ पे आ रहा है ये दूसरे लाइन में, फिर तीसरा लाइन, चौथा लाइन, इस तरीके से आया हुआ है। ठीक है, लेकिन अगर मैं आउटपुट चेक करूँ तो क्या आउटपुट में कोई चेंज आया है? नहीं आया, वैसा के वैसा ही है। इसको क्या करते हैं, ये हटा देते हैं, ये हटा दिया। अब अच्छे समझ में आएगा। देखो वैसा का वैसा ही है जैसे ये पहले था। जैसा कि मैंने यहाँ पे एंटर किया हुआ है, जैसे यहाँ वेलकम पे एंटर किया है तो यहाँ पे चलो वेलकम है, यहाँ पे कोर्स पे एंटर किया हुआ है, यहाँ पे कोर्स नहीं आया हुआ है। तो हमें यहाँ पे कोई आउटपुट में चेंज तो मिला नहीं। तो अब इसे करने के लिए हम एक टैग का यूज करेंगे जो कि है प्री टैग। क्या है? प्री टैग। लेकिन इससे पहले इसको भी हम नीचे कर देते हैं यहाँ पे ताकि प्रॉपर तरीके से आ जाए। ये रहा।
अब यहाँ पे जो हमारा ये पी टैग है इसको हम क्या करेंगे, प्री कर देंगे। क्या कर देंगे, प्री। और जैसे मैं यहाँ पे प्री करूंगा, कंट्रोल एस करूंगा, F5 करूंगा, आप देखोगे जैसा वहां पे है HTML पे ब्रेक हुआ है, फिर वेलकम पे, फिर कोर्स पे, HTML welcome, फिर कोर्स, और इस तरीके से यहाँ पे आ गया है। तो जैसा आपने वहां पे लिखा है, अगर आपको डिट्टो वैसा ही चाहिए तो आप वहां पे प्री टैग का यूज कर सकते हो। सो आई होप कि ये जो पैराग्राफ से रिलेटेड जितने भी टैग्स है, जैसे हम बात करें यहाँ पे हमारा पी अलाइन लेफ्ट हो गया या फिर पी टैग हो गया, राइट, जस्टिफाई और प्री टैग, इन सब का क्या यूज है ये आपको क्लियर हो गया हो। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही कमेंट करके अपना फीडबैक दें। Thank you.